Hello guys and welcome back to my channel. मैं हूँ Surabhi, Indian girl in Europe. और आज जो टॉपिक है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। कोई ज्ञान नहीं देने वाली हूँ मैं आपको, बस कुछ चीज़ें ऐसी बताने वाली हूँ जिससे हम तो इंडिया से यहाँ पर आ गए germany में और already two and half years हो गए, लेकिन हमारे अंदर से जो इंडिया है वो नहीं जा पा रहा। तो इसका मतलब ये है कि मैं आज आपको ये सब बताऊँगी कि इंडिया से आने के बाद भी कैसे हम इंडिया से कनेक्टेड हैं germany में, क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमें जोड़े रखती हैं यहाँ पर germany में। और germany ट्रस्ट मी, जैसे यू एस, कनाडा और दूसरी जगह हैं तो germany उससे बहुत डिफरेंट है। तो इंडिया से कनेक्टेड रहने के लिए भी जो मेहनत है वो बहुत ज़्यादा लगती है। तो हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो हम करते हैं आज का वीडियो चालू और साथ साथ में मैं आपको, आज मैं नई लोकेशन पे हूँ और आपको बहुत अच्छे अच्छे फ्लावर्स दिख रहे होंगे और थोड़ा पहाड़ भी दिखाऊंगी इसके बाद। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ इंडियन फूड। इंडियन फूड हमें I think connected इसलिए रखता है क्योंकि हमारे लिए, मेरे को और मेरे हस्बैंड के लिए, हम लोगों के लिए इंडियन फूड जो है वो सबसे ज़्यादा हम प्रेफर करते हैं। चाहे वो हम किसी के घर जाएं या कहीं रेस्टोरेंट में जाएं, तो हमारा जो फर्स्ट प्रेफरेंस होता है वो इंडियन फूड होता है। लेकिन उसके बावजूद भी हम यहाँ पर रह के या तो दाल चावल कुक कर पाते हैं या बहुत बार ऐसा भी होता है कि हम और कुछ खा लेते हैं। लेकिन इंडियन रेस्टोरेंट्स की अगर मैं बात करूँ तो इंडियन रेस्टोरेंट्स में आपको मिल तो जाएगा आपका इंडियन खाना, पर इनका जो टेस्ट होता है वो बहुत ही जर्मन स्टाइल में कस्टमाइज़ किया होता है। तो अभी जहाँ पर हैं हम, वहाँ से घर से कुछ दो सौ मीटर के डिस्टेंस पर है एक इंडियन रेस्टोरेंट, पर हमें उन्हें स्पेशली कॉल करके बोलना पड़ता है कि भाई इंडियन टेस्ट का खाना देना, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही जो करी वगैरह जो हमारी होती है वो जर्मन स्टाइल में होती है। तो जब हम रेस्टोरेंट लाइक कोविड कोविड नहीं था तो तो हम रेस्टोरेंट में चले जाते थे तो उन्हें समझ में आ जाता था कि हाँ यार इंडियन आया है कोई, तो वो उस हिसाब से बनाते थे। पर आप कॉल करके बोलना पड़ता है प्लीज़ यार इंडियन स्टाइल का खाना बनाओ, और हमारा प्रेफरेंस यही होता है। लेकिन हम आपको सही बताएं तो सिर्फ दाल चावल ही कुक कर पाते हैं यहाँ पर। जब हमें ऐसा लगता है कि हाँ यार डेली डेली जो है वो काम भी है और ये भी है, दाल चावल कुक कर लेते हैं। पर जब सैटरडे संडे होता है तो कोशिश करते हैं कुछ अच्छा बनाए। तो जो इंडियन फूड मैं बोल सकती हूँ कि हमें बहुत ज़्यादा इंडिया से कनेक्ट करके रखता है और हम बहुत ज़्यादा वो प्रेफर करते हैं।
तो अब जो दूसरा पॉइंट है उसमें दीपक आ गया है, तो हम हम बात करेंगे दीपक की जो हमारी सोशल गैदरिंग होती है, फेस्टिवल्स होता है, हम यहाँ पर कितना लोगों के साथ कनेक्ट कर पाते हैं या गैदरिंग में जा पाते हैं, उसके बारे में क्या मतलब।
एक्चुअली यहाँ पर फेस्टिवल्स तो सेलिब्रेट होते हैं, पर अगर आप कंपेयर करो यू एस, यू के, कनाडा वगैरह से, उतने नहीं होते क्योंकि उतनी बड़ी कम्युनिटी है नहीं इंडियन कम्युनिटी।
हम्म
और जो भी है मैक्सिमम लोग जो सेलिब्रेट करते हैं वो जो कुछ दो तीन चार मेजर सिटीज़ है ना, उनमें थोड़े बहुत फेस्टिवल सेलिब्रेट होते हैं, पर उसके अलावा इतना ज़्यादा होता नहीं है। तो हम क्या करते हैं फिर, जो हमारे जो फ्रेंड्स हैं आपस में, जो थोड़ा बहुत क्लोज सर्कल है, उनके साथ जो मेजर फेस्टिवल्स हैं वो सेलिब्रेट करते हैं। जैसे हमारा होली वाला वीडियो आपने देखा होगा, है ना, और दिवाली वाला भी आपने देखा होगा।
हाँ, दिवाली वाला भी वाला भी देखा।
तो ये है, तो डेफिनेटली मिस करते हैं उस चीज़ में इंडिया को, क्योंकि हमारे यहाँ फेस्टिवल्स जब शुरू होने वाले होते हैं तो अलग ही दिखने लगता है सब कुछ।
हम्म हम्म हाँ, लेकिन लेकिन अगर आपने दूसरे ब्लॉगर्स देखे होंगे, जैसे मैं यू के के ब्लॉगर्स देखती हूँ, कनाडा के वीडियोस देखती हूँ, उसमें लोग बहुत ज़्यादा गैदरिंग करते हैं।
वो चीज़ यहाँ पर थोड़ी मिसिंग होती है।
पर यहाँ पर अगर आप वीडियोस देखते हो तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो है वो इंडिया में भी बहुत सारी अलग अलग कम्युनिटी के लोग हैं, तो यहाँ पर वो जो गैदरिंग है वो हो ही नहीं पाती।
राइट।
और अगर गैदरिंग होती भी है तो आप लोग मतलब ट्रस्ट नहीं करोगे, पर मैं बताती हूँ, सिर्फ जो बच्चों के बर्थडेज होते हैं उसके लिए गैदरिंग्स होती है, लाइक इंडियन कम्युनिटी में मैक्सिमम जितना हमारा एक्सपीरियंस है।
मैक्सिमम, हाँ। ये हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है उसके हिसाब से।
हाँ, हमारा इतना दो ढाई साल में हमारा एक्सपीरियंस ये रहा है। अब दीपक हम नेक्स्ट पॉइंट आ जाते हैं, टेम्पल्स। टेम्पल्स एक ऐसा होता है कि हम लोगों को, लाइक इंडियंस को टेम्पल्स जो है वो सबसे ज़्यादा कनेक्ट करके रखता है हमारे कल्चर से, पूजा पाठ से, उन सब चीज़।
हाँ। राइट। और वैसे भी हमारे यहाँ हम जब कुछ भी चीज़ अच्छी होती है, शुभ होता है, तो हम सबसे पहले मंदिर ही जाते हैं।
हाँ हाँ, लेकिन अगर आप हमें देखते होगे तो हम ऐसा नहीं करते। उसका रीज़न मैं आपको बता देती हूँ। जैसे हम वही वही मैं बोल रही हूँ, नहीं कर पाते क्योंकि यहाँ पर टेम्पल्स बहुत कम है।
नहीं कर पाते एक्चुअली। हाँ।
हमारे पूरे स्टेट में ही कुछ पाँच से छः टेम्पल्स हैं, और जिस जगह पर हम रहते हैं उसके पचास किलोमीटर के डायामीटर में सिर्फ एक टेम्पल है।
हाँ, सिर्फ एक टेम्पल है, वो भी आ, कोरोना की वजह से।
हाँ, दो साल से बंद है कोरोना के कारण। तो इस वजह से हमें कुछ भी शुभ चीज़ें जो होती है वो हम टेम्पल्स में नहीं जा पाते, और हम ज़्यादातर घर पे ही वो करते हैं।
घर पे ही हमने जो अपना छोटा सा मंदिर बनाया हुआ है उसी में काम चला लेते हैं।
हाँ हाँ, हमने जो छोटा सा मंदिर बन
<laughs> पर काफ़ी टाइम से मन है मंदिर जाने का, लेकिन सब बंद है।
हम्म हम्म
अब जब ओपन होगा तो डेफिनेटली जाएंगे और अच्छे से पूजा पाठ करेंगे।
हम्म। और तुम्हें पता है मेरे पापा ने ये बोला था, वो मेरे सारे वीडियोस देखते हैं ना, उन्होंने मुझे ये बोला था कि यार एटलीस्ट हम लोगों के लिए तुम्हें कम से कम दो से तीन टेम्पल्स दिखाने चाहिए।
हाँ डेफिनेटली यार, हम बताया हमारी कोशिश यही है, लेकिन अभी मजबूरी ऐसी है, पर कोशिश करेंगे जल्दी।
<laughs> हाँ हाँ, तो टेम्पल्स जो है वो हम लोगों को ऑल्दो कनेक्ट नहीं करता germany में, कनेक्टेड नहीं रखता क्योंकि हम नहीं जा पाते, और जितने भी इंडियंस हैं वो मेरी बात को बिल्कुल एग्री करेंगे, यहाँ पर नहीं हो पाता। पर फिर भी हमारे जो छोटा सा मंदिर है, जो घर में जो छोटा सा मंदिर है, उसी से हम लोग जो है वो पूरा वही वाला फील ले लेते हैं।
राइट।
नेक्स्ट पॉइंट मैंने आपको बोला था फूड से रिलेटेड, अब मैं आपको ये बता देती हूँ यहाँ पर पॉसिबल क्यों नहीं है खाना हर दिन बनाना, क्योंकि यहाँ पर जो किचन्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े नहीं होते। तो जब इनिशियली फैमिली यहाँ पर शिफ्ट होती है दो से तीन साल, तो वो इतना बड़ा घर जो है वो नहीं ले पाती, और जो किचन्स होते हैं वो इतने छोटे होते हैं कि सिर्फ आप या तो वहाँ पर खाना गर्म करके खा सकते हो, या फिर आप कुछ भी जो सुपरमार्केट्स है रेडी टू ईट मटेरियल है वो वाला लो और वो गर्म करो माइक्रोवेव में और वो खा लो। तो इसलिए यहाँ पर बहुत कम पॉसिबिलिटीज़ होती है कि आप डेली जो हमारा भंडारा चलता है ना कि ब्रेकफास्ट बन रहा है, फिर खाना बन रहा है, फिर डिनर बन रहा है, वो सब हम नहीं कर पाते। एक वो जो ड्रॉबैक है वो यही है कि यहाँ का जो किचन है वो इतना अच्छा नहीं होता जिसमें आप ये सारी चीज़ें बना पाओ। और रोटी तो गैस पे बन ही नहीं पाती। ये बहुत बड़ा एक मैं बोल सकती हूँ कि यार ऐसा क्यों होता है germany में, मुझे नहीं पता। अभी जिस जगह हम शिफ्ट हुए हैं वहाँ पर हम रोटी बना ही नहीं सकते हैं। सो, हमें अगर रोटी खाने का मन है तो हमें रेस्टोरेंट से ही मंगाना पड़ेगा या फिर हमें पराठा खाना पड़ेगा। तो लेकिन उसके बावजूद भी हम पूरी कोशिश करते हैं कि हम रोटी, दाल चावल और सब्ज़ी ही खाएं। उसके अलावा एक चीज़ और हमें कनेक्ट करके रखती है, वो हमारी मातृभाषा जो कि हिंदी। दीपक और मैं हम लोग मैक्सिमम टाइम्स हिंदी में ही बात करते हैं, और अगर हमारे कुछ फ्रेंड्स जो हिंदी बोलने वाले लोग होते हैं वो मिल जाते हैं तो एक अलग ही कनेक्शन होता है। और सिर्फ हिंदी बोलने वाले नहीं, अगर कोई इंडियंस भी मिलता है और वो जो एक कॉमन बात होती है, चाहे वो इंग्लिश में हो, चाहे वो हिंदी में हो, चाहे वो और कोई लैंग्वेज में हो, वो एक कनेक्शन फील होता है। और वो जो इंडियंस को देख के होता है ना, वो एक अलग ही होता है। और ये मैं बिल्कुल एग्री करूँगी कि मैं बहुत ज़्यादा खुश होती हूँ कि अगर मुझे कोई भी इंडियन मिलता है तो आप लोग भी कभी मुझे देखो रोड पे चलते भटकते, जो कि मैं हर कभी दिख सकती हूँ आपको, तो प्लीज़ हाय बोलने आ जाना, क्योंकि मुझे ये सब चीज़ें बहुत अच्छी लगती है। एंड दीपक को भी, हम लोगों को बड़ा अच्छा लगता है कि अगर हमसे कोई आके बात करे और फिर हम लोग। एक और चीज़ होती है कि आप लोगों को लगता होगा कि how often हम लोग जो है वो इंडिया ट्रैवल करते हैं, या अगर हम यहाँ पर रह रहे हैं तो हम कोशिश करते हैं कि हम हर साल एटलीस्ट एक बार जा पाएँ। तीन साल हो गया है दीपक को और मुझे ढाई साल के लगभग हो गया, और हम लोग तीन बार इंडिया जा चुके हैं। Because of difficult situation अभी जो कोविड की वजह से, उस वजह से इस बार पता नहीं चांस हो पाएगा या नहीं, पर पूरी कोशिश करते हैं। पर एक बात मैं आपको बता देती हूँ कि इंडिया में भी हम एक या दो बार ही जाते थे साल भर में, क्योंकि इंडिया में हमारी जो जॉब्स थी वो ऐसी थी। पर हम वहाँ पर अपने जो भाई बहन, मम्मी पापा उन्हें बुला लेते थे, तो थोड़ा इतना जो मिसिंग फैक्टर है वो कम होता था। पर यहाँ पर वो मिसिंग फैक्टर बहुत होता है, और उसकी वजह से क्या होता है ना, कि हम लोग फ़ोन पे रेगुलरली टच में रहते हैं और वीडियो कॉल के थ्रू ये बहुत ज़्यादा पॉसिबल होता है। तो मिस तो करते हैं, लेकिन मिस करने के बाद because technology जो है वो इतनी एडवांस हो गई है, तो वीडियो जब कॉल कर लेते हैं तो ऐसा ही लगता है कि यार मतलब यहीं पर हैं हम, या हमारे मम्मी पापा यहीं हैं, या हमारी फैमिली यहीं है। लेकिन यार मिस तो करते हैं, वो एक चीज़ होती है। मतलब एक दो महीने में जब घूमते फिरते हैं तो इतना नहीं याद आते, <laughs> लेकिन जब ऐसा होता है ना कि बैठे हुए हैं, अकेले बैठे हुए हैं, तो घर वालों की बहुत याद आती है। और इस जगह इस टाइम पे जब कोविड सिचुएशन इतनी ख़राब हो रही है तो ऑब्वियसली हर दिन वही चीज़ होती रहती है। तो हाँ, ये भी एक है जो हमें कनेक्ट करके रखता है इंडिया से। इसके अलावा मैं आपको बताती हूँ, हाँ थोड़ी सी मैं इमोशनल हो गई हूँ, पर इसके <laughs> अलावा मैं थोड़ा बताती हूँ आपको। मैं स्ट्रीट शॉपिंग इंडिया की जो है वो बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। मतलब क्या मिस करती हूँ वो भी बताना चाहिए। गोलगप्पे, चाट पकौड़े बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। और जो वो इंडिया का जो माहौल होता है वो एकदम बेहतरीन वाला माहौल, आपको ज़रूर लगता होगा ये शांति बहुत अच्छी लग रही है, ये खूबसूरती बहुत अच्छी लग रही है, वाह ये कितनी अच्छी जगह पर खड़े हैं। पर वो जो माहौल होता है ना कि राजेंद्र के ढाबे पे जाके वहाँ पर इतनी भीड़ हो रही है, खड़े हैं और वहाँ पर खड़े होके बोल रहे हैं भैया ये दे दो, वो माहौल एक अलग ही माहौल होता है और वो हम लोग बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। इसलिए मैं हमेशा दीपक से कहती रहती हूँ, यार दीपक हम चाहे यहाँ पर कितने भी साल रह लें, पर इंडिया जो है वो हमसे नहीं छूट सकता, और ये बात फैक्ट है। ये जो वीडियो है वो मैं आपको इसलिए बता रही हूँ या बोल रही हूँ क्योंकि ऑफ कोर्स यार सबको लगता होगा यार कितनी अच्छी लाइफ है या सब कुछ बहुत अच्छा है, पर ऐसा नहीं है, सब कुछ बहुत अच्छा नहीं है। क्योंकि हम लोग भी इंसान हैं, हम लोग भी इंडिया से उतने ही जुड़े हुए हैं जितने आप लोग हो, और फैमिली को उतना ही मिस करते हैं और सारी चीज़ें उतनी मिस करते हैं। I don't know मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, शायद <laughs> अभी जो भी चल रहा है उसकी वजह से। पर आपको थोड़ा इंसाइट मिला हो इस वीडियो से कि germany में जो इंडियंस की लाइफस्टाइल है या लाइफ है वो कैसी है, या हम लोग जो हैं वो इंडिया से कैसे कनेक्ट होके रखते हैं, हम क्या क्या ऐसी चीज़ें करते हैं। I would say कुछ ऐसे कॉम्प्रोमाइज़ेस भी हैं, कुछ ऐसे स्ट्रगल्स भी हैं जो इंडिया से कनेक्ट रखने के लिए या कनेक्ट होने के लिए हमें करने पड़ते हैं, पर हाँ हम करते हैं। और बहुत सारी चीज़ें जो है वो हम लोगों ने अडप्ट भी कर ली है। जैसे अगर हमें दाल चावल भी नहीं मिलता, खाना भी नहीं मिलता, तो हम बाहर जाके कुछ खा लेते हैं, it's okay, मतलब अब वो हो गया है। पर दीपक के साथ पहले ऐसा था वो बिना रोटी के नहीं रह पाता था, पर अब उसने भी <laughs> एडजस्ट कर लिया है। और इसलिए मैं चाहती हूँ कि germany में बहुत सारे स्ट्रीट रेस्टोरेंट्स खुल जाएं गोलगप्पे और इन सब चीज़ों के। और या इसी के साथ गाइज हम जाते हैं। आप लोग कमेंट करना कि आप इंडिया को कैसे कनेक्ट करके रखते हो, जो germany में जो लोग रह रहे हैं या और भी किसी पार्ट्स में रह रहे हैं। प्लस आप सबसे ज़्यादा क्या मिस करते हो? I think Germany ही एक ऐसा है जहाँ पर सब लोग बोलते हैं कि खाना बहुत मिस करते हैं, क्योंकि बाकी जगह जो है वो खाना मिलना या अपना टाइप का खाना मिलना वो इजी है, बट germany में अभी भी पॉसिबल नहीं है इतना। बहुत सारी जगह, कुछ जगह पर है भी। पर आप क्या मिस करते हो वो ज़रूर बताना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, bye bye. और हमारी चाय भी।
Thank you very much.